हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए बहुत ही स्वादिष्ट ब्रेड का नाश्ता लेकर आई हूँ। बनाने में बिल्कुल आसान है, तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पर मैंने छः ब्रेड स्लाइस लिए हैं। मैंने यहाँ पे वाइट ब्रेड लिए हैं, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, कोई सा भी ब्रेड ले सकते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैं कुछ सब्ज़ी ली हूँ। बारीक कटा हुआ टमाटर, बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, बारीक कटा हुआ प्याज, दो से तीन हरा मिर्च, कुछ धनिया पत्ते। आप इसमें और भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गाजर हुआ, बीन्स हुआ, आप और भी ग्रीन सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं। एक बाउल लेंगे, इसमें हम एक कप बेसन डालेंगे, एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच Chili flakes. इसके जगह आप रेड चिली पाउडर भी ले सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। अब हम इसमें सब्ज़ी को ऐड कर देंगे। तो ये रहा प्याज, थोड़ा सा प्याज डालेंगे, थोड़ा सा शिमला मिर्च डालेंगे और थोड़ा सा टमाटर डालेंगे और ये रहा हरा मिर्च और इसमें से थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे। अब हम इन सब चीज़ों को डाल करके और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर और इसका एक घोल बनाएंगे। तो ये हमारा बेसन का बैटर तैयार हो गया है, ये आप देख सकते हैं। तो इसे ना ज़्यादा गाढ़ा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला रखना है, इतना ही कंसिस्टेंसी में हमें रखना है। बेसन का घोल तैयार है, तो अब हम चलते हैं फटाफट बना लेने। तो एक तवा को गरम किए हैं और इस पर हम थोड़ा सा घी डालेंगे। घी या Butter आप कुछ भी डाल सकते हैं, Oil भी लगा सकते हैं। तो एक चम्मच के हेल्प से इसे हम थोड़ा सा फैला लेंगे घी को। अब हम बेसन का घोल लेंगे और ब्रेड को इसी में डुबो करके इस तरीके से हम इसे डुबो करके और एक एक करके हम तवे पर डाल देंगे। थोड़ा सा इसे बस हमें डुबो लेना है। ब्रेड को बेसन में डाल करके छोड़ना नहीं है, इसको डुबो करके और तवे पे डाल देना है। एक साथ हम दो ब्रेड को सेक लेंगे। तो इसी तरीके से दूसरे ब्रेड को भी डुबो करके और इसे भी तवे पे डाल देंगे। इस रेसिपी को बनाने में घी या तेल का इस्तेमाल बहुत कम होता है, बस थोड़ा सा तेल या घी लगेगा और बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो एक साइड जब अच्छे से सिक जाएगा तो हम इसे दूसरे साइड पलट लेंगे। आप इसे बना करके बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या सुबह के नाश्ते में खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा, या शाम के चाय के साथ खाएं।
ब्रेड अच्छे से सिक गया है, ये आप देख सकते हैं। अब हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म ये ब्रेड का नाश्ता खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो इस ब्रेड के रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस नाश्ते को आप तीखा या मीठा चटनी के साथ खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू रेसिपी के साथ।